हेलो फ्रेंड्स, मैं लेके आई हूँ आपके लिए पालक और पनीर की भुर्जी। ये देखिए, मैंने पालक को अच्छे से तोड़ लिया है एक एक पत्ते को अलग कर लिया था। अब मैं कम से कम चार पानी से इस पालक को धुल लूँगी, क्योंकि पालक में होते हैं कीड़े जो सही नहीं होते हैं और उनको मैंने अच्छे से धुल लिया है। ये मेरी पालक बहुत अच्छे से धुल चुकी है, इसका एक एक पत्ता मैंने क्लीन कर लिया था। ये देखिए, बिल्कुल साफ़ हरा भरा और सर्दियों में हरी भरी सब्ज़ी खाने का मज़ा ही अलग होता है। और ये मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए थे, कम से कम छः सात कली ले ली थी लहसुन की, और मैंने ले लिया है दो मीडियम साइज़ का प्याज। अब मैं इनको चॉप कर लूँगी। ये देखिए, मैंने महीन महीन लहसुन को काट लिया। वैसे कि मैं इस लहसुन को कूटूँगी अदरक के साथ में, और ये मैंने रफली चॉप मेरे प्याज थे और रफली चॉप मेरे टमाटर थे। अब ये देखिए, मैं फटाफट पालक को चॉपर से काट लेती हूँ और इस पालक को हल नॉर्मली साइज़ में काटना है। ये देखिए, मैंने बिल्कुल अच्छे से इसको काट लिया है। ये हमारी पालक कट के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब मैं कढ़ाई चढ़ाती हूँ। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल में सब्ज़ी का स्वाद ही अलग आता है और हमें फ़ायदा भी करता है, इसलिए मैं ज़्यादातर सब्ज़ी सरसों के तेल में ही बनाती हूँ। ये देखिए, मैंने सरसों के तेल में एक चम्मच डाला है जीरा और हींग। इस तरह से हमारी सरसों, वो जीरा और हींग हमारा पक जाएगा। अब मैंने इसमें टम प्याज, कटे हुए प्याज को ऐड कर दिया है। कटे हुए प्याज को भून लूँगी मैं अच्छे से। भूनने के बाद में मैं इसमें जो मेरे लहसुन और अदरक का पेस्ट था वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखिए, हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और अब मैं इसमें जब अच्छे से इसको भून लूँगी, उसके बाद में मैं ऐड करूँगी इसमें टमाटर। टमाटर डालने के बाद में मैं इसमें थोड़ा सा नमक डालूँगी, जिससे हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएँ। ये देखिए, मैं इसको चला देती हूँ। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, ये देखिए नमक। नमक ऐड करने के बाद में मैं इसको ढक दूँगी, जिससे ये थोड़ा सा गल जाएँगे। नमक डालने के बाद टमाटर अच्छे से गल जाता है। ये थोड़ी देर मैं ढक के रख दूँगी इसको। इधर मैंने मैश कर लिया है पनीर। पनीर को मैश करने, ये मेरा पनीर कम से कम ढाई सौ ग्राम था जो मैंने मैश करके रख लिया था। ये पालक देखने में तो बहुत ज़्यादा लग रही है कटी हुई, बट ये जैसे ही कढ़ाई के अंदर जाएगी ये बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होगी। ये देखिए गल जाएगी पूरी। ये देखिए हमारी पालक कढ़ाई में जाते ही गलना शुरू स्टार्ट हो चुकी है। ये हमारी पालक थोड़ी देर में ढक देती हूँ तो और गल जाएगी। अब हमारी पालक गल के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इसको और थोड़ा सा भूनेंगे। उसके बाद हमने नमक थोड़ा सा साइड में रख लिया था, साइड बाई साइड, इसलिए क्योंकि हमारी जो पनीर जब पड़ेगी तो थोड़ा सा नमक और उसमें पड़ेगा। ये देखिए पनीर डालने के बाद में मैं इसको अच्छे से भूनूंगी और भूनने के बाद में मैं इसको अच्छे से चला दूंगी सारा। ये देखिए मैं अच्छे से चला दीजिए इसको, जिससे पनीर अलग और वो ना रहे। ये मैंने मिर्च ले ली है, लाल मिर्च, जो मैं इसमें ऊपर से ऐड कर रही हूँ। और मैंने फ्रेश क्रीम निकाल ली थी दूध से, उसको मैंने फेंट लिया था और इसको मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से खूब भून लीजिए कम से कम पाँच मिनट तक। उसके बाद जो मैंने नमक निकाला हुआ था वो मैं उसमें ऊपर से अलग से डाले दे रही हूँ, जिससे नमक थोड़ा सा कम हो जाता है पनीर डालने के बाद में। अब ये नमक इसमें पड़ चुका है। फटाफट आप लच्छा पराठे के साथ इसको खाइए।